किसानों का कृषि बिलों के विरोध में आंदोलन बढ़ता ही जा रहा है। सरकार और किसानों के बीच में कई बार वार्ता हो चुकी है, लेकिन कोई बात नहीं बन रही। आलम यह है कि आज शनिवार को भी किसान सिंघू बॉर्डर दिल्ली पर आंदोलनरत हैं। किसानों का कहना है कि कृषि बिलों को रद्द न करने तक आंदोलन जारी रहेगा। आपको बता दें कि 26 नवंबर से दिल्ली के सिंघू बॉर्डर पर किसान इन कानूनों को रद्द कराने की मांग को लेकर डेरा जमाए बैठे हैं। यहां यह भी बता दें कि इस बीच सरकार के साथ बातचीत को लेकर किसान संगठनों की आज अहम मीटिंग हो सकती है। इससे पहले सरकार की चिट्ठी पर शुक्रवार को किसानों के बीच चर्चा हुई थी। किसान संगठनों के मुताबिक वे आज फिर से मीटिंग करेंगे, जिसमें केंद्र सरकार के बातचीत के न्योते पर फैसला लिया जा सकता है। बताया जा रहा है कि आंदोलन के समर्थन में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के संयोजक और नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल के नेतृत्व में हजारों किसान आज राजस्थान से दिल्ली कूच करेंगे। इसके लिए राजस्थान के विभिन्न जिलों से आ रहे किसान जयपुर जिले में दिल्ली हाईवे पर कोटपुतली में एकत्रित होंगे। यहां से सभी बेनीवाल के साथ शाहजहांपुर बॉर्डर की ओर रवाना होंगे। फिलहाल यहां अतिरिक्त पुलिस फोर्स लगा दी गई है। दिल्ली के बुरारी में प्रदर्शन कर रहे किसानों ने कहा कि हमें यहां प्रदर्शन करते हुए आज एक महीना हो गया है। सरकार को तीनों कानूनों को वापस ले लेना चाहिए। जितनी जल्दी ऐसा हो जाएगा हम अपने घर लौट जाएंगे। हरियाणा और पंजाब समेत कई राज्यों से किसानों का दिल्ली पहुंचने का सिलसिला जारी है। 26 दिसंबर को पंजाब के खनौरी से और 27 दिसंबर को हरियाणा के डबवाली से पंद्रह-पंद्रह हजार किसान दिल्ली के लिए रवाना होंगे। सरकार ने गुरुवार को एक और चिट्ठी लिखकर किसानों से बातचीत के लिए दिन और समय तय करने की अपील की थी। चिट्ठी में कहा गया था कि किसानों के मुद्दों को हल करने के लिए सरकार गंभीर है। सरकार ने यह भी साफ कर दिया है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस से जुड़ी कोई भी नई मांग जो नए कृषि कानूनों के दायरे से बाहर है, उसे बातचीत में शामिल करना तर्कसंगत नहीं होगा। बताते चले कि हरियाणा में किसानों ने शुक्रवार से टोल फ्री कर दिए। ये सिलसिला 27 दिसंबर तक जारी रहेगा। उधर भारतीय किसान यूनियन ने कानूनों को रद्द करने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लगाई थी। भाकियू गुट पहले ही सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। दोनों मामलों की सुनवाई एक साथ हो सकती है। बताते चले कि किसानों की सरकार के साथ कई बार वार्ता हो चुकी है, लेकिन कोई बात नहीं बन रही है। आलम यह है कि किसान कृषि बिल के विरोध में धरने पर बैठे हुए हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.